नमस्कार and welcome. Myself, Dhruvika Kanabar from Śri E. K. Doshi Mahila College, Jamnagar, presenting the Lecture of Business Organization and Management, FYB.com, Semester 2. Unit 1, इमा अपणें chapter 1 complete करिया पछी. Second chapter start करेलू छे. Direction chapter 1 छे दोरवनी, अने, second chapter छे, लीडर्शिप, नेत्रुत्व, एमा आपने लीडर्शिप नो अर्थ, व्याख्या, विशेवाद करी अन्ने लीडर्शिप ना स्टाइल, नेतागिरी ना प्रकारो पधतियो के शेलियो, जन्ने दोरवनेवी पधतियो तरीके पन उडख्वामा आवे छे, मेथद्ज ओफ रि लोक्षाही पधति, डिस्क्रिशन मेथड और डेमोक्रेटिक लीडर्शिप अपरोज, आपकोच शाही पधति थी ओपोजट छे, जया सेकंड मेथड चे, तो दोरवनेवी नी अत्वातो नेतागिरी नी जे आशेलिके पधति छे, मसलत पधति, लोक्षाही पधति, डिस् एटले सु, अपणे कही निसला मशोरा, ए, चर्चा विचारणा, अहिया चर्चा विचारणाने प्राधानी अपफवामावे छे, नेता जे चे ए वेवसदंत्र नी जे निरनाई प्रक्रिया होई, जे कोई डिसिजन सलेवा ना होई, डिसिजन मेकिंग प्रोसेस होई, ए म विचारवेनी मही थाई चे सला सूचन जे छे लेवामा आवे छे कर्मिचारियों पासे थी, अने एना आधारे पछे निरनाई यो लेवामा आवे छे, वैधिक सभा एटले अचानकज मीटिंग बूलावी एनने सला सूचन जे छे, इल्लाई लेवा, एक फॉर्मल स्ट्रक मीटिंग मां जे निरनाई मांटे सला सूचन लेवामा आवे ए अवैधिक सभा, इन्फॉर्मल मीटिंग, जेमके आपड़े मीटिंग मांटे एनाउंस्मेंट करिये, बधाने सूचन आपिये के आदिव से आ समाईए आ जगिया मीटिंग छे, तो एक फॉर्मल मीटिंग थ इन्फॉर्मल मीटिंग थे, तो कोई पड़ प्रकारनी वैधिक के आ वैधिक, फॉर्मल और इन्फॉर्मल मीटिंग सभावों मां आप्रकारना सूचन लेवामां आवे छे, अन्ने वहिवाटी दंत्रमां पार दर्शी तू दर्शी पण, ट्रांस्परेंसी लावा मांटे पन जरूरी फेरफारों समझावा मांटे अथो तो कर्मचारियोंने कामगीरी विशे जरूरी माहीती के समझूती पन आवा प्रकारनी मीटिंग मां आपवामां आवती होई छे आकस्मिक उद्भवती मुश्कियलियोंने निवारण मांटे जनरली अवेवधी का मेटिंग जे एबोलावामा आवती होई छे अने कर्मचारियों मां विश्वास व्यक्त करती आप्रकारनी जे वैधीक अवैधीक सभाव छे और कर्मचारियों आवकारे छे कर्मचारियों ने जेरे फील थासे कि येस वी आर पार्ट अफ दिस ओर्गनाजेशन जेरे आपड़े मी सते डिस्केशन करसू इमना सूचे नो इमना सजेशन्स लेसू बिकाज सी एक वस्तू छे के संचाल अको छे के जनेता हो छे ए टॉप लेवल ऑथरीटी मा आवे एलोको प्लानिंग करे छे स्ट्रेटेजी फॉर्मेट करे छे संचालन करे छे मैनेजमेंट करे छे आयोजन करे छे वी हुरेचना घरतर करे छे पढ़ चता पढ़ क्यातने क्या है कर तमें कोई वस्तू नो प्लानिंग करो एना ती बैटर छे के तमें वस्तू ने खरे-खर एपलाई करो त्यारे ए बाबत मां एने बैटर बनावा माटे तमाही पासे जेसंस उसे एक वधरे यूसफूल हसे ये से अपने कर्मचारी अनुभौव थी एमने केडवेला चे एमनी पासे थी मेडवा एक माटे फाइदा का रगणा यान एना थी जे करमेचारियों चे एमने पन फील थासे के अमें एक आ संस्तान रेक हिस्सों ची येने अमारू पन के एक महत्व चे एकले आवी वैधीक अवैधीक सभाव चे एने करमेचारियों आवकारे छे हवे आ जे मसलत पदती शे ना अर्थनी नेमा कई प्रकारे जेशे निर्णेयों लेवा मावेचे एनी आपने वाद करी के मसलत करीने डिस्कुशन करीने लोक्षाही पदती ठीके जेमा दरेक व्यक्तिने फ्रीडम ओफ स्पीच होई फ्रीडम एक्सप्रेशन होई, बूलवा नो अधिकार होई, पोतानी वाद जणवाणू अधिकार हो एकलने लोक्षाही तो आ प्रकार नी पदति में निर्णेयों आ प्रकार ना अ प्रकार थी आ मैथड थी ललेवा मावेचे ए वाद करी हवे आपड़े आ digo, फाइदानी वाद करी येने पेला थोडिक वाद करी या पिक्चर नी, तो ये तमें जोई शको छो, कि जे टॉप उपर उभा छे, जनाहात मा फ्लाग छे, ए नेता छे, तो ए बाकी ना बद्धा जे एंपलोईचे नो सपोर्ट ले छे, ना सपोर्ट आपे छे, टुपमा ये ग्रूप अक्टिवि फाइदा निवाद करिए आ पद्धती जेशे, मसलत पद्धती येना सू फाइदा छे, तो अईया कर्मचारी ना जे सलासुचन छे, ना इंपोर्टन्स आपवामा आवे छे, एटले कर्मचारी जेशे, एमनू सेल्फ रिस्पेक्ट जेशे, इमनू स्वाभिमान जेशे, एनू पोशन थाई छे, अहम संतो शाई चे वो वर्ड उस करेलो छे, बट अहम ना केता आपणे ने स्वाभिमान केशू, अने एना लिधे हमने प्रोत सहन मड़े छे, एटले एक काम करवा माटे एमनो जुसो जेशे, वधे छे, पाच्छी निरनाई प्रक्रियामा कर्मच अने प्रोडक्टिवीटी वद से, कारेक्षम ताने उत्पदक्ता पण वद छे, एसी वाई कर्मचारियों पोताना नेता ने सरक्षन आपवानो प्रयत्न करेछे, काणके नेता जेशे, एनी साथे जवाबदारीनू पाटिसिपेशन करेछे, एटले कर्मचारियों नेता तरफी जेशे, एपण पोजिटिव वलन, हकारात्मक वलन धरावे छे, एसी वाई एकम मां कर्मचारीनों जुसो जेशे, एपण अईया उचो रेचे, काणके कर्मचारीनों इन्वोल्मेंट डिसिजन मेकिंग प्रोसस मां थाई छे, एकले संचाला के स्थान प्राप्त कर एवा मांटे भावी नेता गिरी जेशे, एनी पड़े खरोड तेयर थाई, आज एक नेता छे, भावीशे मां ए नेता जेशे, ए रेटार थाशे, अथ्वा तो जेशे, कोई पण कारणों सर ए पदु पर नही रे, तो एवा संजोगों मां आपनी पासे बीजा नेता जे ए एवा व्यक्तियों अनुभावती आ प्रकारा नेता बनवा मांटे सक्षम बन से, तो अईया भविशे ना नेता ओपन घडाई छे, ए पड़ा मेथद नो एक फाइदो छे, परण फाइदा नी सते सते अना पड़ा मुग गेर फाइदा छे, जे आपकुच आही पतततीना ग गेर फाइदा बिजाना फाइदा, गेर फाइदा नी जवाद करिये मसलत पड़ाती ना, तो अईयां संचालको जेशे ए आ पड़ाती नो सफड़ता पूर्वक उप्योग अगर ना करी शेके तो लोक्षाही ना लाभ ना मड़ी शेके, एटले आनो उप्योग करवा माटे पड़े प्रोपर टेकनीक अने प्रेकोशन्स जो ये ध्यान थी आनो उप्योग करवो पड़े, उप्योग जरुरती वधारे थाई जाई तो एनी जचे एक खराब असर पड़े, औने साव उप्योग ना थाई तो आ पदती कोई, एनो कोई मिनिंग ना रे एसीवाय पदतीने असरकारक बनाववा माटे एकमनी महत्वनी बाबतो औने समस्याओनी जानकारी नी कर्मचारी होई जोई, एकममा सूँचाली रहियो छे, कई रीते आपड़ा एकममा काम थाई छे, ए बधी बाबतो जचे एना प्रोब्लेम्स चे यूनिटने आपड़ एकममा कोई पोतानों बेस्ट कंट्रिबूशन आपी शक्से, ने पोतानों कोई फाड़ो नहीं आपी शक्ये, एसीवाय कोई-कोई वार कर्मचारी हो जोछे, ए आ प्रकारने निर्णाई प्रक्रियामा भागी दारी होई, कि नेता सथिना संपर्क सत्त थाई, ए उष्था नथी घणी वखत कर्मचारी हो, तो एमा एवा संजोक मा पजती नो कोई अर्थ रेतो नथी, एसीवाय जे सभा बोलववा मावे चे वैधिक के अवैधिक सभा निया पड़े वाद करी के जमाचर्चा विचारना कर्वा मावे चे निर्णाई प्रक्रियामा सलासू चनो ल घणाऊँ छे, तमारो कोई अपिनियान चे, बट जेने पूछवा मावे चे व्यक्ति जानती जोई के आखाली फोर्मालिटी चे, अगर आ याँ अपिनियान रजू कर्शो, तो प्रॉबलेम थशे तो एवा संजगो मा एसू थयू, ए सभानू संचालान जे विरते आप खुद दरीते करवा मावे, के ओके आ निरणाई करवो छे, कोई ने कई एमा बीजू कहीं क्यों छे, कई बीजू सुचन छे, ए विरते पूछवा मावे हिटलर शाही थी, के सामेना जे कर्मचारियों एक कई पोतानी वात रजो करवा माटनी हिम्मतज न दाखवी शाके, एवा आखुच शाही वलन थी, एवा ओटो क्रेटिक वे माँ, अगर मीटिंग नूँ मैनेजमेंट करवा मावे, तो पचे ही करमचारियों प्रतिय जे चे, दुरलक्ष सेवाई चे, ने आम मेथड जे आनेगेर फैदा विशे वात करी, हवे आ पदती कया संजोगों मा अनुकुल निवड़े एनी अगर आपड़े वात करी, when is this approach beneficial? तो जे आपकुच शाही पदती जे संजोगों मा अनुकुल निवड़ती हती, एना थी विपरित संजोगों मा आ पदती अनुकुल निवड़ एजुकेटिड होई, ट्रेंड होई, एवा संजोगों मा आ मेथड जे शे, एपलीकेबल रहे शे, कर्मेचारियों जे पोताना काम थी, तेमाज एकमनी, जे कोई बाबतो महत्वनी होई, जे समस्याओ होई, इना थी जे रे परिचित होई, वाकेफ होई, अवेर होई, त्य आसीवाए कर्मेचारियों निर्णाई प्रक्रिया मा सामेर थवा इस्ता होई, और पोतानी जे सूझबूज होई, पोतानी जे इंटेलेक्ट्ट्टल लेवल होई, इना थी विचाराना करी और सूचे नो करवा माटे सजेशन्स आपवा माटे ज्यारे सक्षम होई, त्यार सूचे नो कर्मेचारियों शिक्षित समझुआ ने तालिम पामेला होई, त्यारे ज आप्रकारी मेथड जे चे ए उप्योगी निवड शे, तो अहीं आपड़ी जे दोरवणी नी अथवा तो नेतागिरी जे बीजी मेथड चे मसलत पदती और डिस्किशन मेथड, डेमोक् से शेयन मा दिक्षिक करी सूच नेंगु और ने ए डाया विड्युट्स वारी जे रिटी निव तोस ए्ट ये सीजी ओड चेमेल अवेल्ट करी को नीं शेय।